Hi guys, आज़ की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक बहुतीं इंट्रस्टिंग प्रोजेक्ट जिसका नाम है प्रोजेक्ट Loon So हम डिस्कस करेंगे ये बिलून का नेटवर्क काम कैसे करेगा and ये सबको इंटरनेट कैसे प्रोवाइड करेगा So दोस्तों आएए देखते हैं जैसे कि हमने देखा कि ये गूगल की कमपनी है Loon LLC ये कमपनी सबको प्रोवाइड कराए जाएगी इंटरनेट फॉर ओल and जो Loon LLC के नाम से कमपनी बनाई है गूगल ने ये कमपनी करेगी जो इस प्रोजेक्ट Loon को चला रही है पब्लिक लिमिटेड कमपनी So वैसे ही युनाइटिट सेट्स में दो तरह की कमपनी सोती है Limited Liability Corporation and INC4 Inc. So Alphabet Inc. जो गूगल कमपनी की हेड़ क्वाटर कमपनी है या पेरेंट कमपनी है उसकी एक सबसीडरी कमपनी बनाई गई है Loon LLC So ये कमपनी क्या करेगी ये balloons में जो hot air balloons होते हैं या बड़े-बड़े balloons होते हैं उसमें technology fit कर देगी ताकि वो balloons उपर जाएंगे हावा में at the height of 18 km in the stratosphere layer and वहाँ पे जो इनके devices होंगे वो internet signals को create करेंगे and जो internet signals and internet waves ये नीचे की तरफ भेजेंगे So यहाँ पे जो भी versions हैं वो सिर्फ अपने smart phones के जरिए उन signals को catch करके Wi-Fi का इस्तमाल कर सकते हैं So आप देखे कि अगर हिमालियन रीजन है या कोई भी हिली या remote area है इसे कोई forest का area है वहाँ पे telephone networks ही नहीं ये balloon मैंने उस tribal area के ऊपर भेज दिया और मैंने उसको वहाँ station कर दिया अब वहाँ station हो गया ये एक हवा में ही ये खड़ा हो जाएगा So अब ये telephone की internet wave सब जगा भेजेगा जिसके पास भी एक smart phone है वो उन waves को Wi-Fi के जरिए से connect कर सकता है ये work करेगा LTE technology जो 4G technology की speed होती है जिसके पास भी कोई special sim है से गूगल के अपने sim cards प्याते है किसी के पास अगर वो Google का sim card है वो उसके जरिए उस internet को access कर सकता है बड़े ही आराम से So हमने ये देखा कि balloons के जरिए internet signals भीजे जाएंगी धरती पे और यहाँ पे smart phones के जरिए हम उनको catch कर लेंगे जिसे plane wifi चलते है बस plane wifi चलने के लिए हमें एक router और एक modem चाहिए होता है जो एक तरह पर fix होता है वही router और modem हम ऊपर हवा में balloons में fit कर देंगे सर बड़ बिलून एक जिपकर खड़ा कैसे रहेगा वो तो खो जाएगा direction कैसे measure करेंगे दिखी जो balloons होंगे उनको maneuver किया जाएगा उनकी height उनकी direction सब कुछ adjust किया जाएगा और यह सब जो ground station पर staff है यह सब वो कुछ कर पाएगा moreover उनके पास patch antennas होंगे जिससे उनको direction भी मिलेगी balloons को कि आप 10 degrees north जाना है या 15 degrees east में चलिए the ground staff अपने laptop से बैठे बैठे पूरे hotter balloons को around the world control कर सकता है आप खुद देखिए कि कितनी progress हो चुकी है आज के rate में बैठे बैठे एक कोने में बैठे बैठे दुनिया के दूसरे कोने में कोई हवा में hotter balloon चल रहा है हम उसे भी target कर सकते है कि उसको कहां पे fly करना है moreover इन में helium gas भरीवी होगी and sir क्या ये aircraft से वो भी तो हवा में चलते है उनसे टकानी जाएंगे जी नहीं plane जिस height पे चलता है ये उससे भी उपर उससे double height पे ये planes balloons उड़ेंगे सो खत्रे की कोई बात ही नहीं moreover अब technology इतनी इतनी progress हो चुकी है कि सिर्फ और सिर्फ कुछ चंद घंटों में ये balloons को google company बना सकती है पूरा process इनको launch करने का automatic कर दिया गया है moreover पहले ये जो balloons थे ये हवा में सिर्फ 10 days के लिए रह सकते थे बट अब technology इतनी advance हो गई है या इतना learning curve इंप्रूव हो गया है कि ये balloons हवा में 100 days तक रह सकते हैं सो हमने एक basic जान लिया project loon के बारे में अब एक चीज आई थी जिसका नाम था stratosphere सो stratosphere से ही अगर बाकि कुछ चीज़े हमें जाननी है से माल लीजे ये troposphere होता है ये stratosphere होता है फिर उसके बाद mesosphere आता है फिर thermosphere आता है फिर exosphere आता है आपको ये order पता होना चाहिए अगर आप और इंबे थोड़ी सी research करना चाहते है तो slide pause करके ये details आप देख लीजेगा आपको help हो जाएगी आपको project loon का एक basic idea मैंने provide किया आप detail में मत गुसेगा आपको engineering के कोई exams देने है या आपको science में आगे progress करनी है अगर आपको अपनी current affairs update करने है आपके लिए basic knowledge जाना ये ज़रूरी है कि project loon alphabet inc की subsidiary loon LLC के इंडर चल रहा है इसमें balloons के माध्यम से सबको internet provide करना जाने का तरीका है जो मैंने आपको अभी समझाया आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please मुझे बताइएगा अपने comments ज़रूर ज़रूर दीजेगा definitely subscribe तो आपने channel करना ही करना है thank you so much for watching this video have a nice day